Hello friends, welcome back to my channel Colourful Crosia. देखिए, मैं आज आपके लिए दो रंग का पोचो लेके आई हूँ, जो कि बनाने में बहुत ही आसान है और देखने में बहुत ही अच्छा है। ये देखिए इसकी लुक, ये बहुत ही अच्छा लग रहा है और गर्म भी बहुत है ये, क्योंकि इसमें कोई जाली वगैरह नहीं है। मैंने इसे ट्रिपल क्रोशिया और डबल क्रोशिया की मदद से बनाया है। ट्रिपल क्रोशिया के कारण ये बहुत जल्दी बन जाते हैं और जो Beginners जिन्हें सिर्फ डबल क्रोशिया और ट्रिपल क्रोशिया चलाना आता है वो भी इसे बना सकते हैं। ये देखिए इसकी लुक, ये बहुत अच्छा लग रहा है। मेरी इसमें साढ़े चार सौ ग्राम ऊन लगी है और मैंने इसमें आठ नंबर और नौ नंबर का क्रोशिया हुक इस्तेमाल किया है। आठ नंबर का मैंने बीच में लगाया है, नौ नंबर से मैंने गले का बॉर्डर बनाया है। अगर आप बनाना चाहते हैं तो नौ नंबर से बनाइए, नहीं आठ नंबर से भी आप इसे बना सकते हैं। अगर आपको मेरे बताने का तरीका अच्छा लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, अगर अब तक आपने नहीं किया है तो मेरी वीडियो को लाइक करिए और शेयर करिए। आइए अब हम इस पोचो को बनाना शुरू करते हैं। ये देखिए फ्रेंड, ऐसे स्लिप नोट लगा के हमें चेन बनानी होगी। ये देखिए ऐसे, ना ज़्यादा टाइट ना ज़्यादा लूज। चेन बनानी होगी वन हंड्रेड फोर्टी। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। ये देखिए इस तरीके से, ना ज़्यादा टाइट और ना ज़्यादा लूज़। और ये मेरा क्रोशिया नंबर आठ नंबर का है। और ये देखिए, ये देखिए फ्रेंड, मैंने वन हंड्रेड फोर्टी चेन बना ली है और इसको मैंने दो भागों में डिवाइड भी कर दिया है, बीच में ये मार्कर भी लगा दिया है इस तरीके से। और हमें इसे पीछे की तरफ जाते हुए इस तरीके से हमें सबसे, इसमें कोई बल ना आए इस चीज़ का ध्यान रखते हुए सबसे लास्ट चेन में हमें देखिए इस तरीके से अंदर की तरफ से क्रोशिया, अंदर की तरफ से क्रोशिया हुक डाल के और हमें करना होगा स्लिप स्टिच। देखिए इस तरीके से दोनों में से इसको निकाल देंगे ऐसे। और हमें तीन चेन लेनी है, एक, दो, तीन, तीन चेन जो कि मेरी डबल क्रोशिया की हाइट की होती है। तीन चेन लेने के बाद हमें क्रोशिया पे ऐसे ऊन लेके और हर चेन में से इससे अगली चेन में क्रोशिया हुक डाल के और हर चेन में से हमें करना है एक डबल क्रोशिया। ऐसे क्रोशिया में से ऊन लेके हमारे क्रोशिया पे हुक हो गए हैं तीन, तीन के में हमें शुरू का दो करना है, फिर बाद का दो करना है इस तरीके से। फिर हमें इस चेन में से क्रोशिया हुक डाल के इस ऊन को भी साथ लेके चलेंगे हम। इस चेन के बीच में से ऐसे क्रोशिया हुक डाल के और हमें ऐसे डबल क्रोशिया करना है। क्रोशिया पे हमारे हुक हो गए हैं तीन, तीन में शुरू का दो का एक, फिर दो का एक। इस तरीके से हमें हर चेन में से एक बार डबल क्रोशिया करना है। हमारे फर्स्ट रो में वन हंड्रेड फोर्टी डबल क्रोशिया होंगे। देखिए इस तरीके से हर चेन में से क्रोशिया हुक लेते हुए एक बार हमें करना है डबल क्रोशिया। देखिए आप इसे फर्स्ट रो को सिंगल क्रोशिया भी बना सकते हैं, हाफ डबल क्रोशिया भी बना सकते हैं। मैं इसे डबल क्रोशिया का बना रही हूँ। ये देखिए फ्रेंड, डबल क्रोशिया की फर्स्ट रो को बनाते हुए मैं इस तरीके से यहाँ पे सबसे लास्ट में आ गई हूँ। अब मुझे इसे स्लिप स्टिच की मदद से जोड़ना है। एक दो तीन, तीसरी चेन में हमें ऐसे क्रोशिया हुक डाल के और ऐसे स्लिप स्टिच की मदद से इसे ऐसे जोड़ देंगे। देखिए हमने इसे जोड़ दिया। अब तीन चेन लेंगे, एक दो तीन, तीन चेन जो कि हमारी डबल क्रोशिया की हाइट की होती है। क्रोशिया पे ऊन लेके और जहाँ पे हमने स्लिप स्टिच किया था यहीं पे हमें क्रोशिया हुक डाल के और एक बार करना है डबल क्रोशिया। डबल क्रोशिया उसी तरीके से क्रोशिया पे ऊन लेके शुरू में हमारे तीन होंगे, तीन में शुरू के दो का एक, फिर बाद लास्ट के दो का एक। ये देखिए इस तरीके से एक तीन की चेन, एक डबल क्रोशिया, ये हमारे दो डबल क्रोशिया हो गए हैं। अब हमें लेनी है दो चेन। दो चेन लेने के बाद फिर इसी सेम चेन में क्रोशिया हुक डाल के और हमें करना है एक डबल क्रोशिया इस तरीके से। ये देखिए ये हमें करना है एक डबल क्रोशिया, ये हमारे दो डबल क्रोशिया, दो चेन, दो डबल क्रोशिया, ये हो गए हमारे। इसके बाद हमें क्रोशिया पे ऊन लेके एक बार और ऊन लेनी है। क्रोशिया पे दो बार ऊन लेके ये हमें करना है ट्रिपल क्रोशिया। लेकिन ट्रिपल क्रोशिया किस तरीके से करेंगे, हम ट्रिपल क्रोशिया करेंगे फ्रंट पोस्ट की तरह। ये देखिए क्रोशिया पे दो बार ऊन लेके और ये जो हमारा डबल क्रोशिया था, फर्स्ट डबल क्रोशिया, इसको ऐसे इसके चेन में से ना लेके हमें कि इसके ऐसे बीच में से क्रोशिया हुक डाल के क्रोशिया को ऐसे उठाएंगे और एक करेंगे ऐसे ट्रिपल क्रोशिया। ये देखिए इसे थोड़ा लूज हाथ से ही बनाए, शुरू में दो का एक, देखिए फिर क्रोशिया पे ऊन ली, फिर दो का एक, फिर लास्ट के दो का एक। ये हमने तीन बार बनाया, इसलिए ट्रिपल क्रोशिया है। लेकिन फ्रंट पोस्ट की तरह उठाया है तो फ्रंट पोस्ट, पोस्ट ट्रिपल क्रोशिया। ये देखिए क्रोशिया पे ऊन लेंगे और ये जो इससे अगला हमारा डबल क्रोशिया है इसको हम इसकी चेन में से बनाएंगे। ऐसे हमें एक नॉर्मल डबल क्रोशिया बनाना है। ये देखिए इस तरीके से। फिर क्रोशिया पे दो बार ऊन लेंगे और ये जो इससे इस डबल क्रोशिया को हमने यहाँ से बना लिया, फिर इससे अगले को हम ऐसे बीच में से उठाएंगे। देखिए इस तरीके से हमें बीच में से डबल क्रोशिया उठाना है और इसमें ये हमारे क्रोशिया पे हुक हो गए हैं चार। दो बार हमने क्रोशिया पे बन लिया था तो शुरू के दो को हम निकाल देंगे, फिर ऊन लेके बाद के बीच के दो को निकालेंगे, फिर लास्ट के दो को निकाल देंगे। फिर हमें लेनी है एक क्रोशिया पे ऊन, क्रोशिया पे ऊन लेके और ये जो इससे ये हमने ट्रिपल क्रोशिया फ्रंट पोस्ट की तरह उठाया है, इससे अगले को हम डबल क्रोशिया को बनाएंगे simple double crochet normal. Chain में से क्रोशिया हुक लेके हमें एक डबल क्रोशिया कर लेना है। फिर क्रोशिया पे हमें दो बार ऊन लेनी है और इस तरीके से ये हमने बना चुके हैं। हम इससे अगले को करेंगे, इसकी चेन में से ना बना के हम इसे ऐसे बीच में से उठाएंगे।
और फ्रंट पोस्ट की तरह ट्रिपल क्रोशिया करेंगे। ये देखिए, इसे थोड़ा लूज हाथ से ही बनाएं ट्रिपल क्रोशिया को, फिर क्रोशिया पे ऊन लेके और हमें करना है एक डबल क्रोशिया। ये हमारी डिज़ाइन की फर्स्ट रो है और वैसे हमारी नॉर्मल सेकंड रो है। तो इसमें हमें इस तरीके से ट्रिपल क्रोशिया और एक डबल क्रोशिया, एक ट्रिपल क्रोशिया, एक डबल क्रोशिया, इस तरीके से हमारी ये फर्स्ट रो बनेगी। देखिए मैं एक दो और बना के दिखाती हूँ। क्रोशिया पे मैंने दो बार ऊन ली है और ये हम डबल क्रोशिया बना चुके हैं। इस वाले को इसकी चेन से बनाया तो इससे अगले को उठाएंगे हम। ये देखिए इस तरीके से, इस तरीके से हमने इससे अगले को उठाया है और दो दो करके हम इसे निकाल देंगे तीन बार में। फिर हमें क्रोशिया पे ऊन लेनी है और ये जो इसके साथ वाला है बिल्कुल इसके साथ में ही होता है, ये इसकी चेन में से लेके और ऐसे करना है डबल क्रोशिया कि क्रोशिया पे ऊन लेके दो बार और इस तरीके से हमें ये इससे अगले वाला डबल क्रोशिया को बीच में से उठा के और हमें करना है ट्रिपल क्रोशिया फ्रंट पोस्ट की तरह। फिर क्रोशिया पे ऊन लेंगे, फिर हम एक करेंगे डबल क्रोशिया, फिर दो बार ऊन लेंगे और हम करेंगे ये बीच में से उठा के फ्रंट पोस्ट ट्रिपल क्रोशिया, तीन बार करके निकालेंगे, इसलिए इसे ट्रिपल क्रोशिया बोलते हैं। इसकी ऊंचाई थोड़ी ज़्यादा होती है, इसलिए थोड़ा इसे लूज हाथ से बनाएं क्योंकि ये बीच में से उठाया जाता है। और फिर ये नॉर्मल डबल क्रोशिया, इसे भी ज़्यादा टाइट ना बनाएं, इसे भी थोड़ा लूज लूज ही बनाएं। ये देखिए ये पूरी रो मेरी इसी तरीके से बनेगी, फर्स्ट रो डिज़ाइन की इसी तरीके से बनेगी। और यहाँ पे हमें जो बीच में हमने मार्कर लगाया था, यहाँ पे 140 चेन को दो भागों में डिवाइड करके मैंने बीच में मार्कर लगाया था। यहाँ में हमें इसी तरह का दो डबल क्रोशिया, दो चेन और दो डबल क्रोशिया बनाना है। मैं बना के दिखा friend, front post triple crochet और एक डबल क्रोशिया करते हुए मैंने जो मार्कर का निशान लगाया था यहाँ तक आ गई हूँ। ये देखिए ट्रिपल क्रोशिया फ्रंट पोस्ट की तरह। अब हमें क्रोशिया पे ऊन लेनी है और हमें करना है एक ही चेन में से दो बार डबल क्रोशिया। ये देखिए एक ही चेन में से दो बार डबल क्रोशिया, फिर दो चेन, फिर दो बार ए उसी सेम चेन में से दो बार डबल क्रोशिया। ये देखिए इस तरीके से एक हमारा ये आगे फ्रंट में है और एक हमारा पीछे बैक में हो जाएगा ये। अब क्रोशिया पे दो बार ऊन लेनी है और इससे अगला ये वाला हमारा डबल क्रोशिया है, इसको हमें बनाना है बीच में से उठा के और ऐसे फ्रंट पोस्ट की तरह ट्रिपल क्रोशिया। ये देखिए एक बार फिर डबल क्रोशिया, फिर दो बार ऊन लेके क्रोशिए पे और इसको बीच में से उठा के जैसे हमने ऐसे यहाँ पहले किया था इसी तरीके से हमें इसे तीन बार करके दो दो करके निकालना है। ये देखिए फ्रंट पोस्ट ट्रिपल क्रोशिया और डबल क्रोशिया करते हुए मैं इस रो को बनाते हुए यहाँ लास्ट तक आ गई हूँ। अब हमें क्रोशिया पे कोई ऊन नहीं लेनी और ये जो तीन, तीन की चेन ली थी हमें इसकी सबसे ऊपर वाली चेन में ऐसे क्रोशिया हुक डाल के और ऐसे इस तरीके से स्लिप स्टिच कर लेना है। ये देखिए इस तरीके से हमने स्लिप स्टिच कर लिया। अब हमें लेनी है तीन चेन, दो तीन, तीन चेन जो कि हमारी डबल क्रोशिया की हुक की हाइट की होती है। और क्रोशिया पे ऊन लेके और ये जो हमारा एक इससे अगला डबल क्रोशिया है इसको बनाना हमें ट्रिपल क्रोशिया की तरह। आगे से इसे उठा के बीच में से, ये देखिए क्रोशिया पे दो बार ऊन लेके और इसे ऐसे बीच में से उठा के और हमें कर लेना है ट्रिपल क्रोशिया, तीन बार निकालना है इसे। ये देखिए एक हमारी तीन की चेन जो डबल क्रोशिया की हाइट की है और एक है ट्रिपल क्रोशिया। क्रोशिया पे ऊन लेनी है। अब हम आगे इस दो की चेन में, दो की चेन में हमें दो डबल क्रोशिया, देखिए इस तरीके से दो डबल क्रोशिया, दो चेन और दो डबल क्रोशिया, इस तरीके से हमें बनाना है। देखिए ये जैसे पहले हमने यहाँ पे बनाया था क्लस्टर, इस तरीके से ही हमें यहाँ दो डबल क्रोशिया, दो चेन और दो डबल क्रोशिया इस तरीके से बनाना है। क्रोशिया पे ऊन ली और हमें ये जो इसके साथ वाला जो था इसको करना है ट्रिपल क्रोशिया। दो बार ऊन लेके इसे आग, आगे से ऐसे उठाएंगे बीच में से और इसे कर देंगे ट्रिपल क्रोशिया। ट्रिपल क्रोशिया हमेशा ही थोड़ा लूज हाथ से करें। फिर क्रोशिया पे ऊन लेनी है और ये जो हमारा एक डबल क्रोशिया इसे बनाएंगे डबल क्रोशिया की तरह से। ये देखिए दो बार ऊन लेके इस तरीके से हमें फिर इस ट्रिपल क्रोशिया को बीच में से उठा के हमें करना है ट्रिपल क्रोशिया। देखिए और तीन बार करके निकाल देंगे डबल क्रोशिया को डबल क्रोशिया की तरह। ये हमारी सेकंड रो भी सारी इसी तरह से होगी। ये देखिए ये हमारा एक नया ट्रिपल क्रोशिया बन गया है और ये पहले वाले ट्रिपल क्रोशिया थे, ये इस तरीके से ही ट्रिपल क्रोशिया बनते रहेंगे। डबल क्रोशिया पे हमें डबल क्रोशिया को बनाना है, ट्रिपल पे हमें ट्रिपल को बनाना है। और फिर यहाँ पे इसी तरीके से हमें दो डबल क्रोशिया, दो चेन और दो डबल क्रोशिया इस बीच के दो, दो चेन में बनाना है। तो इस तरीके से हमारे ये दो डबल क्रोशिया इस तरफ और दो डबल क्रोशिया इस तरफ, चार डबल क्रोशिया यहाँ पे और चार डबल क्रोशिया यहाँ पे हमारे बढ़ते रहेंगे। ये देखिए फ्रेंड, ये डिज़ाइन की सेकंड रो को बनाते हुए मैं यहाँ तक आ गई हूँ, हमारे बीच क्लस्टर तक मैंने ये ट्रिपल क्रोशिया कर लिया है। इसके बाद क्रोशिया पे ऊन लेंगे और ये जो हमारा फर्स्ट इसका दो डबल क्रोशिया का फर्स्ट डबल क्रोशिया, इसको इस तरीके से मैं करूँगी डबल क्रोशिया और क्रोशिया पे दो बार ऊन लेके और इससे अगले को करूँगी मैं ट्रिपल क्रोशिया। देखिए इस तरीके से ट्रिपल क्रोशिया। फिर क्रोशिया पे ऊन लेके हमें दो की चेन में करना है दो बार डबल क्रोशिया। देखिए दो बार डबल क्रोशिया, दो चेन, फिर दो इसी दो चेन में से ही हमने करना है दो बार डबल क्रोशिया। ये देखिए दो डबल क्रोशिया, दो चेन, दो डबल क्रोशिया, ये मैंने इस दो चेन में से बनाया है। फिर हमें क्रोशिया पे दो बार ऊन लेनी है और जिस तरीके से मैंने यहाँ पे ट्रिपल क्रोशिया फ्रंट पोस्ट की तरह ट्रिपल क्रोशिया किया था उस तरीके से हमें इसको करना है फ्रंट पोस्ट की तरह ट्रिपल क्रोशिया। देखिए ये ट्रिपल क्रोशिया तीन बार निकालेंगे हम इसे, फिर इससे अगले को करना है मैंने डबल क्रोशिया और क्रोशिया पे दो बार ऊन लेके फिर इसे करना है मैंने ट्रिपल क्रोशिया। ये पोचो डबल क्रोशिया और ट्रिपल क्रोशिया के कारण जल्दी बन जाता है, तो ये बहुत सॉफ्ट भी होता है और बहुत अच्छी लुक भी आती है इसकी। इस तरीके से ये हमारी रो यहाँ तक कंप्लीट होएगी। ये देखिए फ्रेंड, ये मेरी वैसे तीसरी रो है और डिज़ाइन की मेरी सेकंड रो है। इसको बनाते हुए मैं यहाँ लास्ट तक आ गई हूँ। क्रोशिए पर दो बार ऊन लेके और हमें इस ट्रिपल क्रोशिए को ट्रिपल क्रोशिए की तरह बीच में से उठा के बनाना है, फ्रंट पोस्ट ट्रिपल क्रोशिया। देखिए क्रोशिए पे चेन नहीं लेनी हमें, अब हमें स्लिप स्टिच करना है। एक दो तीन, तीन की चेन में हमें यहाँ इसमें से ऐसे निकाल के स्लिप स्टिच कर देना है। ये देखिए स्लिप स्टिच करते हुए हम यहाँ बीच तक भी आ सकते हैं और यहीं से भी हम बना सकते हैं। अब मैंने तीन चेन लेनी है, एक दो तीन, तीन चेन लेने के बाद क्रोशिए पे दो बार ऊन लेके और ये जो हमारा ट्रिपल क्रोशिया है इसको हमें ट्रिपल क्रोशिया की तरह ही बनाना है। देखिए बीच में जो ये चेन है इसमें से बनाना है हमें डबल क्रोशिया का जो ये इधर ये फर्स्ट वाला डबल क्रोशिया है, सेकंड वाला डबल क्रोशिया, इसको हमें बनाना है ऐसे ट्रिपल क्रोशिया की तरह। देखिए फिर हमें इस दो की चेन में से करना है दो बार डबल क्रोशिया। देखिए फिर हमें दो चेन और दो डबल क्रोशिया इस तरीके से। फिर हमें क्रोशिया पे दो बार ऊन लेके और ये इस फर्स्ट जो दो की चेन के पास फर्स्ट वाला डबल क्रोशिया इसको बीच में से उठा के करना है ट्रिपल क्रोशिया। इस तरफ भी हमें इसको ट्रिपल क्रोशिया की तरह बनाया और इधर भी हमें इसे ट्रिपल क्रोशिया की तरह ही बनाना है और इससे अगले को डबल क्रोशिया जैसे हम बनाते हैं। और फिर इसके बाद ट्रिपल क्रोशिया, ट्रिपल क्रोशिया के ऊपर ट्रिपल क्रोशिया बीच में से उठा के और डबल क्रोशिया के ऊपर डबल क्रोशिया। ये देखिए ये मेरी डिज़ाइन की थर्ड रो भी इसी तरीके से बनती रहेगी। इस पे ट्रिपल क्रोशिया, यहाँ बीच में डबल क्रोशिया, जैसे मैंने सेकंड रो बनाई थी सेम उसी तरीके से थर्ड रो बनेगी। ये देखिए ये मेरा पोचो यहाँ से और यहाँ फ्रंट और बैक से दोनों यहाँ बीच में से बढ़ रहे हैं। ये हमारे डिज़ाइन की दो रो बनी है, ऐसे क्रोशिया बीच में से डाल के हम देख सकते हैं, एक और दो। आप इस पूरे पोचो को एक रंग से भी बना सकते हैं, दो रंग से भी बना सकते हैं, या आपकी इच्छा है आप जो भी रंग लगाना चाहें वो लगा सकते हैं। मैंने इसे दो रंग से बनाया। ये फ्रेंड मेरा ये पोचो कंप्लीट हो गया। ये देखिए।
बहुत ही अच्छा लग रहा है, बहुत अच्छी लुक आई है इसकी, ये देखिए। और चार चार की रो के बाद मैंने इसे कलर चेंज किया है, दिया एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ और ये नौ। मैंने इसमें चार चार की रो के नौ ऐसे पट्टे डाले हैं, देखिए। ये देखिए, पोचों की जितनी मुझे लंबाई चाहिए थी मैंने उतनी लंबाई इसकी तैयार कर ली है। आप इसे पहन के भी देख सकते हैं, वैसे इंची टेप से भी नाप सकते हैं। ये देखिए, इस तरीके से लास्ट तीन की चेन में हमें लेके ऐसे स्लिप स्टिच कर देना है। स्लिप स्टिच करने के बाद एक चेन लेनी है। एक चेन लेने के बाद ये इसी सेम जगह पे, इसी चेन में हमें करना है एक सिंगल क्रोशिया। ये देखिए इस तरीके से सिंगल क्रोशिया करने के बाद लेनी है हमें दो चेन। दो चेन लेने के बाद क्रोशिया पे ऊन लेके और ये जो हमारी जहाँ पे हमने सिंगल क्रोशिया किया था उसी में हमें क्रोशिया को डाल के और हमें एक करना है डबल क्रोशिया, फिर एक और डबल क्रोशिया इसी में से हमें बनानी है इसकी किनारी। ये देखिए इस तरीके से, इस तरीके से आप इसमें लटकन भी लगा सकते हैं। मैं इसमें किनारी बनाऊंगी सिंपल वाली। देखिए इस तरीके से हमें ये नीचे दो चेन छोड़नी है, एक दो, और फिर तीसरी चेन में हमें करना है एक सिंगल क्रोशिया। देखिए इस तरीके से फिर हमें दो चेन लेके और सेम इसी में क्रोशिया हुक डाल के दो करने हैं डबल क्रोशिया। ये देखिए, और दो चेन छोड़ के एक दो, तीसरी चेन में हमें करना है ऐसे सिंगल क्रोशिया, फिर दो चेन, ये देखिए, फिर इसी चेन में हमें लेना है, देखिए इस तरीके से इसी चेन में हमें लेना है दो बार डबल क्रोशिया, फिर हमें लेनी है दो चेन, दो चेन छोड़नी है, तीसरे में चेन में हमें करना है एक सिंगल क्रोशिया। ये देखिए सिंगल क्रोशिया करने के बाद इसमें हमें लेनी है हमें दो चेन, दो चेन लेने के बाद क्रोशिया पे ऊन लेके और इसमें हमें करना है दो बार डबल क्रोशिया, एक बार डबल क्रोशिया, फिर इसी में सेम हमें दो बार डबल क्रोशिया, और फिर हमें क्रोशिया पे कोई ऊन नहीं लेनी, दो चेन छोड़ के तीसरी चेन में हमें करना है एक सिंगल क्रोशिया, फिर हमें लेनी है दो चेन, दो डबल क्रोशिया, देखिए दो डबल क्रोशिया, इस तरीके से बिल्कुल छोटी छोटी किनारी मैं इसमें बनाऊंगी।
ये देखिए फ्रेंड, अब हमें बनाना है इसका गले का बॉर्डर। गले का बॉर्डर बनाने के लिए ऐसे स्लिप नोट लगा के और किसी भी चेन में क्रोशिया हुक डाल के और हमें करना है एक सिंगल क्रोशिया। देखिए इस तरीके से इसे कनेक्ट करेंगे और एक यहाँ पे कर लेंगे सिंगल क्रोशिया।
देखिए फिर लेंगे दो चेन। इसके बाद हमें करना है पीछे की तरफ से back post front crochet, crochet पे ऊन लेके और ऐसे पीछे की तरफ से डबल क्रोशिया। क्रोशिया की चेन में से नहीं लेना हमें, हमें यहाँ चेन में से क्रोशिया नहीं करना है, हमें इस क्रोशिया को ही इस डबल क्रोशिया को ही उठाना है। ये देखिए इस तरीके से आगे से लेके करेंगे डबल क्रोशिया तो फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया और क्रोशिया पे ऊन लेके इसे पीछे की तरफ से ऐसे देखिए, ऐसे पीछे की तरफ से इसे ऐसे उठाएंगे और ऐसे करेंगे तो ये हो गया हमारा बैक पोस्ट डबल क्रोशिया। गले का बॉर्डर मैं इसी तरीके से बनाती हूँ। ये देखिए क्रोशिया पे ऊन लेके और इस क्रोशिया डबल क्रोशिया को बीच में से उठाएंगे, ये देखिए इस तरीके से, और इसे ऐसे पीछे की तरफ से उठाएंगे। ऐसे आगे से उठाएंगे तो फ्रंट पोस्ट और पीछे की तरफ से उठाएंगे तो बैक पोस्ट डबल क्रोशिया। ये हमारी फर्स्ट रो डबल गले के बॉर्डर की इसी तरीके से बनानी है। देखिए front post double crochet, back post double crochet. Front से उठाएंगे तो फ्रंट पोस्ट और ऐसे बैक से उठा के करेंगे तो बैक पोस्ट डबल क्रोशिया। ये देखिए ये हमारा गले का बॉर्डर इस तरीके से बनेगा। देखिए फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया और बैक पोस्ट डबल क्रोशिया करते हुए मैं यहाँ बीच तक आ गई हूँ। ये देखिए बीच भाग तक, ये हमारा बीच का डबल क्रोशिया है। देखिए बीच का ये है। तो इससे पहले हमें फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया करना है, ऐसे क्रोशिया पे ऊन लेके और ऐसे देखिए फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया दो का एक कर देंगे, लेकिन लास्ट के दो का एक नहीं करेंगे, हम इसे पूरा नहीं बनाएंगे। उसके बाद इस पे जो बीच वाला डबल क्रोशिया इस पे हमें कुछ नहीं बनाना, इसको ऐसे ही छोड़ देंगे बगैर बने। और इससे अगला जो है इसको फिर हम ये बैक पोस्ट डबल क्रोशिया था, ये फिर हमारा फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया है, इसको बनाएंगे नहीं, इस पे हम फिर हमें फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया करेंगे। ऐसे आग बीच में से क्रोशिया हुक डाल के आगे की तरफ से और ऐसे शुरू के दो का एक कर देंगे, लास्ट के दो का एक नहीं करेंगे। हमारे क्रोशिया पे हुक हो गए हैं तीन, इन तीनों को हम एक बार ऐसे निकाल देंगे, तीन का एक कर देंगे। देखिए हमारे बीच का ये हिस्सा बन गया। उससे अगला फिर हम करेंगे बैक पोस्ट डबल क्रोशिया। ये जो बीच में हमारा वी है इस तरीके से हमारा वी ठीक आएगा। फिर back post double crochet, front post, आगे की पूरी रो वैसे ही बनेगी। इससे ये जो हमारी वी की शेप है ये अच्छी आती है। देखिए फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया और बैक पोस्ट डबल क्रोशिया करते हुए मैं यहाँ बीच तक आ गई हूँ। अब हमें ये, ये हमारा बीच का डबल क्रोशिया है जिसको कि हमें स्किप करना है, और ये इससे पहले का front, front post double crochet, इस तरीके से हमें फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया बनाना है, लेकिन इसे हम पूरा नहीं बनाएंगे, लास्ट के दो को हमारे क्रोशिया पे रहेंगे, इसे हम स्किप करेंगे और इससे अगले में फिर हम करेंगे फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया। इसके भी दो को निकाल देंगे, लास्ट का एक बचाए रखें। देखिए इस तरीके से हमारे क्रोशिया पे हुक हो गए हैं तीन, हमें तीन का एक करना है। फिर हमें करना है बैक पोस्ट डबल क्रोशिया। ये देखिए फर्स्ट रो को बनाते हुए मैं यहाँ तक आ गई हूँ। अब हमें तीन की चेन में ये स्लिप स्टिच की मदद से इसे जोड़ देना है ऐसे इस तरीके से।
देखिए अब हम हमारी गले के बॉर्डर की सेकंड रो होगी। क्रोशिए पे ऊन लेनी है और हमें एक चेन लेनी है। एक चेन लेने के बाद हमें जो ये फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया इसको आगे की तरफ से ऐसे उठाएंगे ऐसे और डबल क्रोशिया कर देंगे और back post double crochet, front post double crochet, back post पे हमें बैक पोस्ट करनी है और फ्रंट पोस्ट पे हमें फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया करना है। इस तरीके से हमारी ये गले के बॉर्डर की सेकंड रो इस तरीके से बनेगी। गले की बॉर्डर की सेकंड रो को बनाते हुए मैं लास्ट बीच तक आ गई हूँ। ये हमारा बीच का डबल क्रोशिया है। अब हमें इससे पहले ये क्रोशिया पे ऊन लेके इसे बैक पोस्ट डबल क्रोशिया करना है। बैक पोस्ट को बैक पोस्ट डबल क्रोशिया, लेकिन इसे पूरा नहीं बनाएंगे और इसको हम स्किप करेंगे। इससे अगले को फिर बैक पोस्ट डबल क्रोशिया करेंगे, इसे भी पूरा नहीं बनाएंगे। क्रोशिया पे हमारे हुक हो गए हैं तीन, तीन का एक कर देंगे। फिर इसके बाद हमें करना है फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया, फिर back post double crochet, front post पे फ्रंट पोस्ट और बैक पोस्ट पे बैक पोस्ट। ये हमारा गले के बीच का भाग हो गया। अब हमें फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया करना है, ये बैक पोस्ट डबल क्रोशिया। पूरी रो हमारी जिस तरीके से हम बनाते आ रहे हैं उसी तरीके से बनेगी। फ्रंट पोस्ट पे फ्रंट पोस्ट और बैक पोस्ट पे बैक पोस्ट। ये देखिए इस तरीके से मेरा एक गले का बॉर्डर कंप्लीट होगा। आप चार रो पांच रो जितनी रो आप गले के बॉर्डर की बनाना चाहते हैं आप इस तरीके से बना सकते हैं। ये देखिए गले के बॉर्डर को बनाते हुए हम यहाँ तक आ गए हैं। अब हमें इन्हें जोड़ना है। ये देखिए स्लिप स्टिच की मदद से। तो इस फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया के चेन में स्लिप स्टिच ना करके हम इससे अगले चेन में हम करेंगे ऐसे स्लिप स्टिच। ये देखिए इस तरीके से हमें पता भी नहीं लगता कि कहाँ से हमने शुरू किया था। ये फ्रंट पोस्ट की तरह ही बन जाता है। एक चेन लेके फिर हम इसे उठाएंगे, लेकिन इस पूरे को नहीं उठाएंगे ऐसे। इसके साथ में एक चेन भी है, इसके बीच में से यहाँ से क्रोशिया हुक डाल के और इसको इतना ही उठाएंगे। फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया की तरह हम उठाएंगे। ये हमारा बन गया फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया। अब हम इसे बैक पोस्ट डबल क्रोशिया करेंगे, फिर फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया। अगली रो में जब हम इसे स्लिप स्टिच करेंगे तो इस पूरे को नहीं उठाएंगे, हम यहाँ से बीच में से एक चेन को इधर छोड़ देंगे। बीच में से इस सिर्फ डबल क्रोशिया को उठा के ही हमें फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया करना है और गले के आगे और पीछे हमें इसी तरीके से इसको फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया बनाना है, इसको स्किप करना है और इसको फिर फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया बनाना है, लेकिन पूरा नहीं बनाएंगे। तीन हुक होंगे, तीनों को एक कर देंगे। इस तरीके से मेरे गले की ये
वी की शेप इस तरीके से आती रहेगी। ये वी इस तरीके से अच्छे तरीके से आए, इसलिए हमें यहाँ पे एक स्किप करना होता है और दो को पूरा नहीं बनाना होता। तो देखिए हमारे जो चेन है वो यहाँ स्किप होती जाएंगी और हमारे गले की लुक अच्छे से आती जाएगी। अब मैंने दो रो बनाई है, आप चार रो या पांच रो या आपकी जितनी इच्छा आप बना सकते हैं। मैं इसमें पांच रो बनाऊंगी। देखिए लास्ट में हमें अभी पांच रो बनाने के बाद लास्ट में हमें स्लिप स्टिच करना है। तो ये फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया की चेन में ही हम ऐसे स्लिप स्टिच कर देंगे। अब की बार इससे अगली चेन में हम स्लिप स्टिच नहीं करेंगे, इसी में सेम चेन में स्लिप स्टिच करके और एक चेन लेके और उनको कट कर देंगे। अब मैं इसकी एक रो और बनाऊंगी, आपकी इच्छा है आप एक रो और बनाइए या इतनी पांच रो रखिए। फिफ्थ रो बनाई है मैंने इसमें। अब जहाँ से हमने कट किया था वहीं से ऐसे क्रोशिया लेके और ये स्लिप नोट लगा के हम इस ऊन को कनेक्ट कर लें और एक लेंगे सिंगल क्रोशिया, एक चेन, फिर इससे अगली चेन में हमें करना है एक सिंगल क्रोशिया, हर चेन में से एक बार सिंगल क्रोशिया। इन दोनों ऊन को भी हम साथ लेते हुए चलेंगे ताकि बाद में हमें इन्हें सुई की मदद से सिलना सिलना ना पड़े। हर चेन में से एक बार सिंगल क्रोशिया है, देखिए इस तरीके से हर चेन में से एक बार सिंगल क्रोशिया। ये देखिए गले के बॉर्डर की सिक्स्थ रो सिंगल क्रोशिया से करते हुए मैं यहाँ तक आ गई हूँ। ये हमारा बीच का क्रोशिया है डबल और ये इससे पहले का चेन है। तो इसमें हमें करना है एक बार सिंगल क्रोशिया, लेकिन उसे पूरा नहीं करेंगे, इसको हम स्किप कर देंगे और इससे अगले में एक बार ऐसे लेके क्रोशिया पे हुक हो गए हमारे तीन, तीनों का हम एक कर देंगे, एक बार में सिंगल क्रोशिया। इससे अगली फिर हर चेन में से हमें करना है सिंगल क्रोशिया। ये देखिए इस तरीके से हमारे गले की ये वी की शेप अच्छी आएगी। ठीक है, गले की किनारी करते हुए मैं लास्ट पीछे के भाग में बैक बीच में आ गई हूँ। ये देखिए इससे पहले हमें इस चेन में ये हमारा बीच भाग है, इससे पहले हमें इसमें से एक, एक बार क्रोशिया लेना है सिंगल, उसको पूरा नहीं करेंगे, इसको हम स्किप कर देंगे। इससे अगले चेन में भी हमें लेना है एक बार सिंगल क्रोशिया इस तरीके से। और हमारे क्रोशिया पे हुक हो गए हैं तीन, तीनों का हम एक बार में ऐसे निकाल देंगे। फिर इससे अगली चेन में लेना है एक बार सिंगल क्रोशिया, उससे अगली चेन में भी एक बार सिंगल क्रोशिया, हर चेन में से एक बार सिंगल क्रोशिया लेते हुए हमें ये रो अपनी कंप्लीट करनी है। देखिए इस तरीके से। और इसके बाद हमें ये जो हमारी एक चेन ली थी उस चेन के सबसे ऊपर हमें ऐसे स्लिप स्टिच कर देना है। ये देखिए एक चेन लेके थोड़ी सी लंबी छोड़ के हम अपनी ऊन को कट कर देंगे। ये देखिए फ्रेंड मेरा ये पोचो कंप्लीट हो गया है और बहुत ही अच्छी लुक आई है इसकी। अगर आपको मेरे बताने का तरीका अच्छा लगे तो मेरी वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और मेरे चैनल को अब तक अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करिए। Thank you.